Hoverflies, यह चर्चा में क्यों है? तीन कश्मीरी वैज्ञानिकों ने हाल ही में उच्च ऊंचाई वाले अल्पाइन जंगलों में होवरफ्लाई की एक नई प्रजाति की खोज की है जो ततैया जैसी दिखती है। Hoverflies के बारे में। होवरफ्लाई, जिसे फूल मक्खियां या सिरफिड मक्खियां के नाम से भी जाना जाता है, डिप्टेरा नामक मक्खी क्रम के लगभग 6000 कीट प्रजातियों वाले परिवार से संबंधित है। उनके विभिन्न नाम इस बात पर आधारित हैं कि वे फूलों के चारों ओर कैसे उड़ते हैं। वे पूरे विश्व में मौजूद हैं, हल्के क्षेत्रों से लेकर गर्म क्षेत्रों तक। होवरफ्लाई में पीले रंग के पैटर्न होते हैं जो उन्हें ततैया या मधुमक्खियों जैसा दिखाते हैं, लेकिन वे डंक नहीं मारते। केवल एक जोड़ी पंख होने के कारण उन्हें ततैया और मधुमक्खियों से अलग पहचाना जा सकता है। इन मक्खियों में एक विशेष शिरा होती है जो किसी अन्य पंख की शिरा जैसी दिखती है। ये कीड़े विभिन्न आकार और रंगों में आते हैं, छोटे और पतले से लेकर बड़े बालों वाले, पीले और काले तक होते हैं। इनका सिर सामान्य मक्खी जैसा होता है, जिसमें छोटी छोटी फीलें और बड़ी आंखें होती हैं। लाभदायक कीट। वयस्क होवरफ्लाई अमृत और पराग खाते हैं, जो कई अलग अलग स्थानों पर परागण में मदद करता है। कई प्रकार की होवरफ्लाई के बच्चे एफिड्स, माइट्स और छोटे कीड़े खाते हैं, जिससे इन कीटों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। कुछ hoverflies महत्वपूर्ण पोषक तत्वों को पुनः चक्रित करने में मदद करते हैं।